हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी भी बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, pregnancy conceive करने के लिए सर्वाइकल म्यूकस का बनना बहुत ज़रूरी होता है। एक चिपचिपा द्रव्य जो आपके प्राइवेट पार्ट से निकलता है और वो आपके पीरियड्स के मध्य भाग में निकलता है, जिसकी वजह से माँ बनने की क्षमता बहुत ज़्यादा हो जाती है। तो अगर किसी भी महिला में सर्वाइकल म्यूकस निकलता है तो माँ बनने की क्षमता किस तरह से बढ़ती है? तो इसका एक मेन कारण होता है कि जब आप रिलेशन बनाती हैं, संबंध बनाती हैं, तो आपके पार्टनर का जो भी सेल होता है, स्पर्म होता है, जब आपके शरीर के अंदर आता है तो ये इसी सर्वाइकल म्यूकस के दौरान आपके शरीर में अच्छे से स्विम करता है, यानी कि अच्छे से वो तैरता है और आपके एग तक बहुत जल्दी से पहुंच जाता है विद इन अ फोर मिनट के अंदर। तो इसकी वजह से सर्वाइकल म्यूकस महिलाओं में बनना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, खास रूप से जब आप pregnancy प्लान कर रही हैं। महीने के अलग-अलग फेज में सर्वाइकल म्यूकस चेंज होता रहता है। जैसे महिला के शरीर के अंदर सर्वाइकल म्यूकस जैसे ही आपका पीरियड्स आने वाला होता है तब बिल्कुल पतला हो जाता है, पानी के जैसा बहने लगता है। जब आपके पीरियड्स खत्म होते हैं तब आप बिल्कुल ड्राई फील करती हैं, कुछ भी आपको बहता हुआ नीचे से महसूस नहीं होता है। लेकिन यही सर्वाइकल म्यूकस जब कोई महिला pregnancy प्लान करती है, इस वक्त ये बिल्कुल ही अंडे के सफ़ेद भाग के जैसा बिल्कुल पारदर्शी हो जाता है और आपको थिक निकलता हुआ दिखाई देता है।
तो
महीने के मध्य भाग में यानी कि पीरियड्स के दसवें दिन के बाद ये कभी भी आपको महसूस हो सकता है। अब हम मेनली जानते हैं कि जिन महिलाओं में बाय the way ये सर्वाइकल म्यूकस नहीं निकलता है तो क्या उनके माँ बनने की क्षमता कम हो जाती है?
है।
तो जी नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। स्टडीज बताते हैं कि बहुत सारी महिलाएं हार्मोनल इशू की वजह से, हार्मोनल डिसबैलेंस की वजह से सर्वाइकल म्यूकस को फेस नहीं कर पाती हैं। तो ऐसी कंडीशन में आप एक काम कर सकती हैं, आप ovulation किट से अपने ovulation को ट्रैक कर सकती हैं। Ovulation के दौरान आपके शरीर का जो बॉडी टेम्परेचर होता है वो हल्का बढ़ा रहता है, इसे भी आप थर्मामीटर से माप करके अपने ovulation को जान सकती हैं। साथ ही साथ हाई लिबिडो का होना और बार बार मूड स्विंग होना, ये भी आपके ovulation का ही संकेत होता है। यदि पीरियड से दसवें दिन के बाद आपको कभी भी ऐसा महसूस हो तो उसी वक्त से रिलेशन बनाने से pregnancy बहुत जल्दी और आसानी से रुक जाती है।
सो फ्रेंड्स
इसलिए सर्वाइकल म्यूकस का ध्यान रखना महिलाओं को बहुत ही ज़्यादा जरूरी है। और सर्वाइकल म्यूकस यदि किसी महिला में नहीं बनता है तो उनके खान पान को बेहतर बनाने के लिए आप वो पौष्टिक आहार लें जिससे आपका स्वास्थ्य सुधर सके। बाहर की कोई भी डिसीज हो या फिर मैदे से बनी हुई चीज़, ज़्यादा मीठा खाना या ज़्यादा नमक, सफ़ेद नमक का इस्तेमाल करना अपने खाने से थोड़ा कम कर दीजिए।
रेगुलर
एक्सरसाइज और बेहतरीन डाइट से आप बहुत जल्दी माँ बनने के लिए तैयार हो जाएंगी और आपके शरीर में ovulation भी नियमित रूप से शुरू हो जाएगा। तो उम्मीद करती हूँ ये टिप्स आपके लिए बहुत हेल्पफुल थे फ्रेंड्स। ऐसे वीडियोस को देखने के लिए मेक श्योर आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलती हूँ फिर नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you.